जहां krrish मूवी को लेकर बहुत सारी anticipation samne आ रही हैं, वैसे ऐसा माना जा रहा है कि krrish की हर रिपोर्ट के थ्रू यही पता चल रहा है कि जेम्स कैमरॉन की फिल्म Avatar से ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा similar होने वाली है। और सबसे बड़ी अगर सिमिलैरिटी की बात करें तो वो है आईमैक्स कैमरास। जी हाँ दोस्तों, जेम्स कैमरॉन ने आईमैक्स कैमरास का यूज़ किया था अपनी इस फिल्म में स्पेशल इफेक्ट्स देने के लिए और अंडर वाटर सीन्स शूट करने के लिए। और अब krrish से क्योंकि एरियल स्टंट्स की शुरुआत हो रही है बॉलीवुड में, तो इसीलिए इस ग्लोबल कैमरे की यूज़ जो है, नीड जो है, वो भी इस फिल्म की टीम को लगने वाली है। और ऐसा इससे पहले किसी भी सुपर हीरो मूवी में हुआ नहीं है, तो ऐसा पहली बार इंडिया में krrish के थ्रू ही होने वाला है। और ऐसा भी सुनने में आ रहा है कि टीम पूरी कोशिश कर रही है कि जेम्स कैमरॉन्स के ही पूरे टीम को, उनके इलेक्ट्रीशियंस को मूवी में इलेक्ट्रिकल इश्यूज हैंडल करने के लिए बुलाया जाए, उन्हें ही ये सारा कारोबार सौंपा जाए। krrish 4 में लीडिंग एक्ट्रेस को लेकर लगातार ये क्वेश्चन बना हुआ है कि आखिर ये रोल कौन करने वाला है। पहले हमने इसमें कंगना रनौत को ज़रूर देखा था, लेकिन अब वो इसमें नज़र नहीं आने वाली है। तो हाल ही में यामी गौतम का नाम बहुत ज़्यादा चर्चाओं में है और ऐसा सुना गया है कि राकेश रोशन से उन्होंने हाल ही में मीटिंग भी की है। अब कंगना रनौत ने भी इस पर एक टिप्पणी की है। दरअसल यामी गौतम की तारीफ ही की है उन्होंने। ऐसा कहा है उन्होंने कि चोर निकल के भागा में यामी गौतम की परफॉर्मेंस उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है। जब कंगना से पूछा गया कि उनके रोल को, उनके तरीके को कौन रिप्लेस कर सकता है, तो उन्होंने ऐसा कहा कि उन्हें तो कोई रिप्लेस नहीं कर सकता, लेकिन हाँ, यामी गौतम की एक्टिंग से वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस्ड है। तो अब इन सब बातों से तो यही समझ में आ रहा है कि फॉर श्योर krrish 4 में हमें यामी गौतम ज़रूर दिखने वाली हैं। इसी के साथ अगर हम krrish 4 की कहानी की बात करें तो पहली मूवीज़ में आपने देखा था कि एक ऐसा कंप्यूटर दिखाया गया था जो फ्यूचर देख सकता है, फ्यूचर दिखा सकता है। तो इस मूवी में ऐसा होने वाला है कि एक ऐसा कंप्यूटर दिखाया जाए जो कि पास्ट दिखा सकता हो। हमने आपको बताया था कि krrish का जब बेटा होता है तो ज़्यादातर चीज़ें यही है कि krrish नहीं चाहेगा कि उसका बेटा भी उसकी जैसे प्रॉब्लम्स में फंसे, इसीलिए उसे एक बहुत ही नॉर्मल परवरिश देगा, लेकिन उसके अंदर जीन्स का क्या करेगा वो, इसीलिए krrish का बेटा क्यूरियस होकर एक बार वो कंप्यूटर देख लेगा जो पास्ट दिखाती है। अब क्योंकि इस मूवी में जादू की भी एंट्री होने वाली है तो ऐसा कहा जा रहा है कि पास्ट की कई सारी चीज़ें को भी इस फिल्म में रिपीट किया जा सकता है, हमें देखने को मिल सकती है। आप krrish 4 के लिए कितने एक्साइटेड हैं और क्या आप यामी गौतम को इस फिल्म में देखना चाहेंगे लीडिंग लेडी के तौर पे? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, Bollygrad Studioz को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे अपनी होस्ट पंखुड़ी को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।